एक बार फिर से मेरे niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं शिक्षकों के लिए एक बड़ी अपडेट। प्रधानाध्यापक की परीक्षा में 421 ही सफल हुए थे, इसलिए होगा बदलाव। 40,506 प्रधान शिक्षक भर्ती का सिलेबस सरल होगा। नवंबर दिसंबर में परीक्षा संभवतः होगा। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मैंने niyojit teacher news 2.0 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन अवश्य दबा दें, नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। राज्य के उच्च माध्यमिक स्कूलों में 6421 प्रधानाध्यापक बहाली के लिए ली गई थी परीक्षा। मात्र 421 अभ्यर्थी ही सफल हो सके, इसलिए प्रारंभिक स्कूलों में 40,506 प्रधान शिक्षक की बहाली परीक्षा के लिए सिलेबस को सरल करने की तैयारी है। सिलेबस बदलने और अभ्यर्थियों के तैयारी के लिए अधिक समय देने के कारण परीक्षा आयोजन में हो रही है देरी। संभावना है कि नवंबर या दिसंबर के अंत तक परीक्षा ली जाएगी। इस माह के अंत तक इस मामले पर बीपीएससी और शिक्षा विभाग के बीच बैठक में सिलेबस के बिंदु पर चर्चा होगी। बीपीएससी में नए अध्यक्ष अतुल प्रसाद के समक्ष प्रधान शिक्षक बहाली के संबंध में जल्द ही पहले प्रोजेक्ट दिया जाएगा। इसके बाद उनकी राय के बाद बीपीएससी के अधिकारियों और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव, प्राथमिक शिक्षा निर्देशक साथ साथ बैठक होगी। माना जा रहा है कि इस बैठक के दौरान ही सिलेबस में संशोधन का निर्णय लिया जाएगा। सितंबर के अंत और अक्टूबर में दुर्गा पूजा और दीपावली छठ पर्व भी पड़ता है, इसलिए नवंबर से पहले परीक्षा होने की संभावना बिल्कुल ही नहीं है। प्रधानाध्यापक प्रतियोगिता परीक्षा में काफ़ी कम रिजल्ट पर शिक्षक संघों की प्रक्रिया थी, सिलेबस कठिन कर दिया गया था। साथ ही यह भी कहा गया था कि परीक्षा की तैयारी के लिए मात्र 1 से 1.5 माह का ही समय दिया जाएगा। प्रधान शिक्षक का सिलेबस भी सरल करने के साथ तैयारी के लिए भी अधिक समय दिया जाए। प्रधान शिक्षक के लिए लिखित परीक्षा 150 अंकों की होगी। इसमें सामान्य अध्ययन से 75 अंक, डीएलएड विषय से 75 अंक होगा। प्रत्येक प्रश्न 1 अंक का होगा। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.25 अंक निगेटिव मार्किंग होगा। परीक्षा के अवधि 2 घंटे की होगी। लिखित परीक्षा में सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों को 40%, पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को 36.5%, अत्यंत पिछड़ा उम्मीदवारों को 34% और SC ST महिलाओं एवं निःशक्त उम्मीदवारों के लिए 32% न्यूनतम अंक प्राप्त अनिवार्य होगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर, वीडियो को एक लाइक और करें, चैनल को सब्सक्राइब।